Welcome student, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। उम्मीद है सभी स्टूडेंट अच्छे होंगे। सो गाइज, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यहाँ पर आपकी gnm nursing course में फ़ीस कितनी लगने वाली है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, तो जैसा कि आप सभी स्टूडेंट्स को पता होगा कि अभी आपके जीएनएम में एडमिशन स्टार्ट होने वाले हैं, तो आपका यहाँ पर यह जानना बहुत ही ज़रूरी है कि जीएनएम कोर्स करने के लिए फ़ीस कितनी पे करनी पड़ेगी। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, सो गाइज गवर्नमेंट ने फ़ीस का पूरा पैटर्न है वो यहाँ पर चेंज कर दिया। आपके सामने ये फ़ीस का नोटिफिकेशन दिख रहा होगा, नया नोटिफिकेशन आ चुका है। तो स्टूडेंट आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है कि फ़ीस कितनी रहने वाली है। तो गाइज इस वीडियो में हम बात करेंगे अलग-अलग कि गवर्नमेंट की फ़ीस क्या रहने वाली है इस बार, गवर्नमेंट में कितनी फ़ीस देनी पड़ेगी आपको और प्राइवेट में आपको कितनी फ़ीस देनी पड़ेगी। तो यदि आप भी जीएनएम करना चाहते हो तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। इससे पहले मैं आपको थोड़ी बेसिक इन्फॉर्मेशन देता हूं जो आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। सो गाइज, पहले क्या होता था कि यहाँ पर जीएनएम नर्सिंग कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन होता था। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, प्राइवेट कॉलेज में। लेकिन अब यहाँ पर इसे बंद कर दिया गया है। अब यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट्स को काउंसलिंग करवानी होगी, तभी आपका एडमिशन होगा, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज हो चाहे वो प्राइवेट कॉलेज हो। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा, सर डायरेक्ट एडमिशन बंद क्यों किया? तो इसलिए किया क्योंकि जो प्राइवेट कॉलेज वाले थे वो डोनेशन के नाम पर बहुत ही ज़्यादा स्टूडेंट से फीस ले रहे थे। तो अब काउंसलिंग में फ़ीस है वो डिसाइड हो चुकी है, निश्चित हो चुकी है। गवर्नमेंट ने फीस डिसाइड कर दी है कि इससे ज़्यादा यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज वाले नहीं ले सकते। तो यह आपके लिए बहुत ही अच्छा स्टेप है स्टूडेंट्स। तो चलिए फीस के बारे में यहाँ पर पूरी जानकारी लेते हैं स्टूडेंट। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए, सबसे पहले होती है आपकी काउंसलिंग। काउंसलिंग की फ़ीस कितनी लगती है? तो गाइज सबसे पहले काउंसलिंग करवाने के लिए आपको यहाँ पर पाँच सौ रुपये पे करने होंगे, चाहे आप गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लो चाहे आप प्राइवेट में, आप काउंसलिंग तो करवानी ही होगी। काउंसलिंग करवाने के लिए आपको पाँच सौ रुपये देने होंगे। तो इसे इंक्लूड करो या ना करो ये तो अलग खर्चा है स्टूडेंट। अब बात आती है मेन मुद्दे पर। यहाँ पर हम बात करते हैं सबसे पहले प्राइवेट कॉलेज में आपकी कितनी फ़ीस लगने वाली है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, सभी जानने के उत्सुक है क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जिनका यहाँ पर सिलेक्शन प्राइवेट कॉलेज में होगा। तो यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो आपके प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस होने वाली है पचास हज़ार रुपये सालाना। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, आपकी फ़ीस होने वाली है पचास हज़ार रुपये सालाना। और जैसा कि आप स्टूडेंट को पता है कि आपका कोर्स है वो तीन साल का होता है, तो यहाँ पर आप तीन से गुणा कर लो पचास को, तो यहाँ पर कितना हो गया आपके टोटल, लगभग एक लाख एक लाख पचास हज़ार रुपये। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, तो ये आपकी फ़ीस होने वाली है टोटल टोटल कोर्स की तीन साल के लिए एक लाख पचास हज़ार रुपये और एक साल के आपको पचास हज़ार रुपये पे करने होंगे। अब ये तो रही फिक्स, सरकार ने फिक्स कर दी। पहले प्राइवेट कॉलेज वाले मनमानी करते थे, लाख लाख रुपए स्टूडेंट से सालाना वसूल करते थे। तो ये आपके लिए एक अच्छा कदम है। आप काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मन में आ रहा होगा कि सर हॉस्टल की क्या व्यवस्था है, क्या हॉस्टल का अलग से देना पड़ेगा या इसी फीस में। तो स्टूडेंट आपको मैं बता दूं, हॉस्टल का आपको अलग से चालान देना पड़ेगा। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, तो यहाँ पर हॉस्टल की फ़ीस की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए हॉस्टल का आपको यहाँ पर दे रखा है पूरा अपडेट। तो चलिए यहाँ पर ये पढ़ लेते हैं, इसमें पूरा अपडेट दे रखा है। निजी क्षेत्र में संचालित नर्सिंग स्कूल में प्रवेश हेतु राज्य सरकार द्वारा कोर्स के लिए फीस पचास हज़ार रुपये वार्षिक अधिकतम छात्रावास यानी हॉस्टल शुल्क के रूप में। अगर आप सिंगल बेडरूम लेते हो तो पचास हज़ार रुपये देने पड़ेंगे, और अगर डबल बेडरूम डबल बेडरूम लेते हो तो बारह हज़ार रुपये, और ट्रिपल बेडरूम यहाँ पर लेते हो तो दस हज़ार रुपये आपको पे करने होंगे हॉस्टल के। तो ये हॉस्टल का अलग से चालान आपका होने वाला है। तो ये फीस रहने वाली है आपके प्राइवेट कॉलेज की। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, अभी से देख लीजिए ये फिक्स हो चुकी है, ऑफिशियल है, इससे ज़्यादा आपको नहीं देंगे क्योंकि काफ़ी सारे प्राइवेट कॉलेज वाले ज़्यादा मांगेंगे, लेकिन इससे आपको ज़्यादा नहीं देंगे क्योंकि ये ऑफिशियल यहाँ पर गवर्नमेंट का आदेश है। स्टूडेंट, आप सभी स्टूडेंट जिस चीज़ का वेट कर रहे थे कि सर प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस बताओ, क्योंकि हमें तो प्राइवेट कॉलेज में ही एडमिशन लेना है। सबका ड्रीम होता है कि प्राइवेट सॉरी गवर्नमेंट कॉलेज में, तो सबका ड्रीम होता है कि गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने का। तो यहाँ पर बात करते हैं कि गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस कितनी लगने वाली है। तो यहाँ पर देखिए गवर्नमेंट कॉलेज का पूरा यहाँ पर चार्ट आपको दे रखा है, लेकिन मैं आपको सिंपल भाषा में समझा देता हूँ स्टूडेंट, सिंपल भाषा में, जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं गर्ल्स की। देखिए गर्ल्स की कितनी फ़ीस होने वाली है। अब बात करते हैं चाहे किसी भी कैटेगरी से हो, ऑल कैटेगरी। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, ये मैं लिख देता हूँ यहाँ पर all category girls, only girls की बात करता हूँ, ऑल कैटेगरी की। ऑल कैटेगरी गर्ल्स की यहाँ पर फीस लगने वाली है चार हज़ार रुपये, मात्र चार हज़ार रुपये तीन साल के। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर है। इतनी कम फीस में आप गवर्नमेंट से यहाँ पर जीएनएम कर सकते हो तीन साल के, मात्र चार हज़ार रुपये आपको देना पड़ेगा। तो आप देख लीजिए कितने फ़ायदे हैं गवर्नमेंट के। और हॉस्टल भी इन्हीं में आ गया, हॉस्टल भी यहाँ पर इन्हीं में आ गया हो। गर्ल्स के लिए तो हर गवर्नमेंट कॉलेज में हॉस्टल की व्यवस्था है, तो ये गर्ल्स का यहाँ पर बेस्ट रहता है अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है गवर्नमेंट कॉलेज में। ऑल गर्ल्स के लिए चार हज़ार रुपये तीन साल के लिए।
अब बात करते हैं यहाँ पर बॉयज़ की कितनी फीस यहाँ पर लगने वाली है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, तो गाइज सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पर, सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेता हूँ कि यहाँ पर जो बॉयज़, जो बॉयज़ कैटेगरी ध्यान रखना, हम बात करते हैं बॉयज़ की। अब यहाँ पर किन किन कैटेगरी की बात करें, जनरल, जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, जनरल, ओबीसी, कौन से ओबीसी में कौन सी कैटेगरी, क्रीमी लेयर कैंडिडेट, जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, क्रीमी लेयर कैंडिडेट, जनरल के बॉयज़ और ओबीसी में कौन से बॉयज़, जो बॉयज़ क्रीमी लेयर कैटेगरी में आते हैं उनकी फीस यहाँ पर रहने वाली है आपकी दस हज़ार रुपये। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, तो ये भी आज के ज़माने को देखें, प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस देखें तो उनके सामने बहुत ही कम फीस है। जो boys general OBC creamy layer से हैं उनकी फ़ीस दस हज़ार रुपये यहाँ पर आपकी फ़ीस है वो लगने वाली है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट्स। अब यहाँ पर आगे बात करते हैं जो बॉयज़ एससी कैटेगरी से, एसटी कैटेगरी से, एमबीसी कैटेगरी से और यहाँ पर SC, ST, MBC, EWS category से और ओबीसी में कौन सी कौन सी candidate, non creamy layer candidate, और यहाँ पर ये इन कैटेगरी के बॉयज़ की फीस भी यहाँ पर गर्ल्स के बराबर लगने वाली है चार हज़ार रुपये। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, तो ये फीस आपकी रहने वाली है। यहाँ पर चार्ट में भी आप देख सकते हो, जो boys general OBC creamy layer candidate OBC से आते हैं तो उनकी फीस दस हज़ार रुपये यहाँ पर लगने वाली है। और जो boys S C, S T, M B C, E W S, non creamy layer O B C और ऑल फीमेल कैंडिडेट चाहे किसी भी कैटेगरी से हो उनकी फ़ीस यहाँ पर चार हज़ार रुपये लगने वाली है। तो ये फीस आपकी ऑफिशियल रहने वाली है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, गवर्नमेंट ने यहाँ पर डिसाइड कर दिए, यही फीस आपको देनी है स्टूडेंट। तो कोशिश करो गवर्नमेंट में सिलेक्शन पाने की, क्योंकि गवर्नमेंट में बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर फ़ायदे आपको होने वाले। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, तो अभी आपके एडमिशन स्टार्ट होने वाले हैं। तो गाइज अगर आपका ड्रीम है जीएनएम करना तो यहाँ पर अभी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखो, क्योंकि जीएनएम से रिलेटेड प्रत्येक अपडेट आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे। यदि आप एडमिशन लेना चाहते हो, एडमिशन कैसे लेना है, क्या प्रोसेस रहेगी, पूरी अपडेट आपको इसी एकमात्र चैनल पर ए टू जेड मिलेगी। तो अभी से सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको वीडियो मिल जाए। और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी स्टूडेंट्स तक ये खबर पहुँच पाए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।